हेलो स्टूडेंट, चलिए हम लोग आज स्टडी करते हैं water a precious resource, एक अनमोल प्राकृतिक संपदा। नहीं तो हम लोग जानते हैं कि water क्या है, एक बहुत ही अनमोल प्राकृतिक संपदा है हम लोग के पास, जिसके बिना जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। और किसी भी समाज का विकास वहां उपस्थित water रिसोर्स पर निर्भर करता है। और पृथ्वी के 75% भाग पर जलीय लेयर है, जो कि रिवर्स, पॉन्ड्स, सी, ओशियंस के रूप में हम देख सकते हैं जिसे। और पृथ्वी पर कुल जल का लगभग 97.5% ओशियंस हैं और सिर्फ 2.5% river, lake, pond, water vapour और ग्लेशियर्स में पाए जाते हैं। तो रिवर, पॉन्ड तथा जलाशयों में उपस्थित water टोटल water का 1% से भी कम भाग है। फिर भी यह जल पृथ्वी पर उपस्थित लिविंग बीइंग के लिए बहुत ही आवश्यक है और इसी से लाइफ पॉसिबल है। चलिए इसके बारे में हम लोग वन बाय वन स्टडी करते हैं और इसको हम लोग डिटेल से देखते हैं। तो we have learn that water is one of the most essential necessities of our daily life. हम लोग यह पढ़ चुके हैं कि water जो है हमारे दैनिक जीवन का बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है। Both plants and animals need water to perform various life process. तो चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल हो, दोनों को water की आवश्यकता काफी अधिक पड़ती है। किसके लिए? तो लाइफ प्रोसेस के लिए, जैसे डाइजेशन हुआ, एक्सक्रीशन हुआ, इन सबों के लिए पानी जो है वो बहुत ही आवश्यक है। और water is essential for the germination of seeds. यहाँ तक कि बीज के अंकुरण के लिए भी, सीड के जर्मिनेशन के लिए भी water बहुत ही जरूरी है। Growth of plants and in photosynthesis, चाहे प्लांट का ग्रोथ हो चाहे फिर फोटोसिंथेसिस करना हो, पौधा अपना भोजन भी जो है वो water की सहायता से ही बनाता है। Water is also a habitat of for large number of aquatic plants और एनिमल्स। तो water जो है वो क्या है, लार्ज नंबर ऑफ, चाहे एक्वेटिक प्लांट हो चाहे एनिमल हो, जलीय जीवों का बहुत बड़ा संसार है वो। चलिए अब हम लोग देखते हैं availability of water in nature. ठीक है, तो when we look at the picture of the earth taken from the space, it appears blue. जब हम पृथ्वी को स्पेस से देखते हैं या उसके फोटो को देखते हैं तो हम देखते हैं कि पृथ्वी जो है वो ब्लू दिखाई पड़ता है। Do you know why? आप जानते हैं ऐसा क्यों दिखाई पड़ता है? तो ऐसा इसलिए दिखाई पड़ता है कि पृथ्वी का अधिकांश भाग जो है वो जल से ढका हुआ है। About 71% of earth surface is covered with water. लगभग 71% जो है अर्थ सरफेस जो है वो जल से ही ढका हुआ है। It is the most abundant substance on the earth, और यह पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे एबंडेंट सब्सटेंस है। Therefore our earth is also called a watery planet. इसीलिए हमारा अर्थ जो है वो वाटरी प्लैनेट भी कहलाता है। Almost 97.5% of the water available on the earth surface is contained in the sea and oceans. देखिए 100% अगर water है तो इसमें से 97.5% जो water है वो अर्थ सरफेस पे है किस रूप में? सी और ओशियंस में है। और this water is salty और saline and therefore unfit for human consumption. और ये पानी जो होते हैं, समुद्री पानी जो होते हैं, वो कैसे होते हैं? सॉल्टी होते हैं। और ये जो है मनुष्य के लिए, ह्यूमन बीइंग के कंजम्पशन के लिए वो नहीं है, अनफिट है। और ऑफ द रिमेनिंग 22.5%, और जो कि 97.5% के बाद जो बच गया आपका 2.5%, उसका 1.7% जो है found in the frozen form, वो बर्फ के रूप में, आइस के रूप में पाया जाता है, आइस कैप्स, हाँ, on the top of the mountain and in the glaciers. तो समझिए कि 1.7% जो है वो तो आइस है, माउंटेन के ऊपर में ग्लेशियर के रूप में वो जमा हुआ है। ओनली 0.8%, मात्र दशमलव आठ प्रतिशत, only 0.8% fresh water is available in the river water, lake water and ground water. समझिए कि सिर्फ 0.8% जो water है, चाहे वो नदी में हो, चाहे लेक में हो, चाहे ग्राउंड water हो, ये है ह्यूमन बीइंग के लिए इतना ही पानी जो है वो फिट है। मतलब टोटल अमाउंट का ओनली 0.8% जो है वो ह्यूमन के लिए फिट है। तो only 0.8% of water is fit for human, so we can say that the actual amount of water available for human use in highly negligible. नहीं तो बोलता है कि सिर्फ 0.8% जो है वो फिट है और जो water है वो क्या है, एकदम बेकार है, यूज में हमारा वो नहीं आता है। हालाँकि इनडायरेक्टली यूज में तो वो सब आता है, लेकिन डायरेक्टली यूज में नहीं आता है। आप कैसे कर सकते हैं इनडायरेक्टली रूप में? तो हम लोग जानते हैं कि ओशियन का या फिर सी का water जो है वो इवोपरेट करके क्लाउड बनाता है और वो क्लाउड फिर फ्रेश water के रूप में हमारे पास पहुँचता है। ये हुआ इनडायरेक्टली रूप। ओके, चलिए और हम लोग देखते हैं इसके बारे में आगे।
तो importance of water for living organism, अब लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए क्या इसका water का महत्व है? तो water is considered as an important element for sustaining life on the earth. तो पानी जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट है इस अर्थ पर जीवित रहने के लिए। It is very good solvent, और हम जानते हैं कि water जो क्या है बहुत ही अच्छा सॉल्वेंट है, इसीलिए इसको हम लोग यूनिवर्सल सॉल्वेंट भी कहते हैं। Its property of dissolving various substances making it very useful for all living organism. और ये क्या होता है कि आसानी से बहुत चीज़ों को वो डिसॉल्व कर देता है, इसीलिए ये जितने ही प्रकार के ऑर्गेनिज्म होते हैं सबों के लिए बहुत ही यूजफुल है, बहुत ही उपयोगी है। देखते हैं जैसे कि हम लोग देखते हैं water inside the bodies of man and animal dissolves minerals, gases and many products of digestion and carries them at the place of need in the body. तो water जो है इनसाइड बॉडी, चाहे मैन हो चाहे एनिमल हो, वो क्या करते हैं बहुत सारे मिनरल्स को वो डिसॉल्व करते हैं, गैस को भी डिसॉल्व करते हैं, और यहाँ तक कि डाइजेशन में भी वो बहुत मेन रोल निभाता है। और एक स्थान से दूसरे स्थान तक कुछ भी सब्सटेंस को हमारे बॉडी में ले जाता है तो उसमें जो हेल्प कौन करता है, water करता है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं क्या है इसमें कि water regulates body temperature. Water क्या करता है, हमारे बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करता है by the process of sweating and evaporation. हमारे शरीर में जैसे गर्मी के दिनों में बाहर का एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बहुत हाई रहता है, तो उस हाई टेम्परेचर को रेगुलेट कौन करता है, water. क्योंकि तो हमारे शरीर से स्वेट पसीना निकलता है और वही पसीना क्या करता है, हमारे शरीर को ठंडक प्रदान करता है और हमारे बॉडी के टेम्परेचर को ठीक रखता है। In hot weather we drink a lot of water. देखते हैं हम लोग गर्मी के दिनों में क्या करते हैं, काफ़ी मात्रा में पानी पीते हैं और this maintain our body temperature, उसी से हमारा बॉडी टेम्परेचर क्या होता है, मेंटेन होता है within reasonable limits. Water that evaporates from the surface of our body in the form of sweat takes away a lot of heat and thus cools the body. जो आपको अभी बतलाए हम कि पानी हम अधिक पीते हैं, जिसके दौरान क्या होता है कि हमारे शरीर से काफ़ी पसीना निकलता है और वो पसीना क्या करता है, हमारे बॉडी को क्या करता है, ठंडा रखता है, कूल रखता है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग कि water provides a medium for all biochemical reactions taking place inside our bodies. हमारे शरीर के अंदर जितने भी बायोकेमिकल रिएक्शंस होते हैं तो water प्रोवाइड करते हैं उसका मीडियम, उसी मीडियम में जो है ये बायोकेमिकल रिएक्शंस होते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है कि water is essential for germination of seeds, और पानी जो है वो बहुत ही जरूरी है सीड की जर्मिनेशन के लिए एंड ग्रोथ ऑफ प्लांट, और प्लांट्स के ग्रोथ के लिए। It also help to transport nutrients from the soil and food from the level to different parts of the plant. हम लोग जानते हैं कि प्लांट जो है water को एब्जॉर्ब करता है रूट से, लेकिन फिर उसको कहाँ तक, एकदम टिप तक पहुंचाता है, ताकि डिफरेंट टाइप्स का जो मिनरल्स जो है वो पौधे के विभिन्न भागों तक पहुंच सके। Plant use water in the process of photosynthesis, और प्लांट जो यूज करता है water, और किसमें, फोटोसिंथेसिस के द्वारा भी यूज करता है। फोटोसिंथेसिस में भी इसको पानी चाहिए, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं हम लोग, most industrial activities need water. जितने भी इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज होते हैं सबों में एकदम प्लेंटी ऑफ water, काफी पानी चाहिए। Industries such as paper, textile, petroleum refining, fertilizers, drugs, dyes and heavy chemical industries required water in huge quantities. तो जितने भी इंडस्ट्रीज हैं सभी इंडस्ट्रीज में क्या है, पानी की खपत बहुत ही अधिक होती है। अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं इसमें कि water provides habitat for several plant and animals. तो water बॉडी जहां जहां भी है, चाहे पॉन्ड हो, चाहे सी हो, चाहे रिवर हो, तो जहां जहां water हैबिटेट है तो वहां पर बहुत सारे एनिमल्स भी रहते हैं, चाहे वो प्लांट हो चाहे एनिमल हो, वो water के अंदर भी सर्वाइव करते हैं। Water is good medium for the transportation of people and goods. और water जो है क्या है कि ह्यूमन के ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी बहुत ही मददगार है, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं कि the flowering, the flowing water is used for generating electricity. और बहता हुआ पानी या फिर हम लोग पानी को स्टोर करके उसको, उससे हम इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट करते हैं with the help of the water wheel, water wheel के माध्यम से। The flowing water rotates the water wheel. तो बहता हुआ पानी क्या करता है, वो रोटेट करता है किसको, water व्हील को, जिसको हम लोग टरबाइन कहते हैं। The rotation water wheel then rotates the turbine, वो टरबाइन को रोटेट करता है टू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी। तो चाहे तो हम बहता हुआ पानी में या फिर डैम वगैरह में हम लोग देखते हैं कि डैम बांध दिया जाता है, उसका जो गेट रहता है उस गेट के पास टरबाइन लगा हुआ रहता है और वो क्या करता है, उसको काफी तेजी से मूव करता है, जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है। नेक्स्ट पॉइंट है इसका कि water provides a medium for recreational sports such as swimming, water skiing और फिर बोटिंग। तो कुछ ऐसे खेल भी हैं, स्पोर्ट्स भी हैं जो कि पानी में होता है, जैसे स्विमिंग हुआ, बोटिंग हुआ, ये सब हम लोग क्या करते हैं, water में करते हैं। अगला पॉइंट है water is the radiator of a car.
Helps in keeping its engine cool. तो water जो है, जो कार का रेडिएटर होता है, उसको कूल रखने में, ठंडा रखने में मदद करता है। In cold countries water is use to keep houses warm. और कोल्ड कंट्री में क्या करता है, water ही उपयोग करता है ताकि उसका घर को गर्म रखे, water भी उस घर को गर्म रख सकता है। चलिए आगे, अब हम लोग देखते हैं कि सोर्सेस ऑफ water, water के सोर्स क्या क्या हैं। तो हम लोग देखते हैं कि water के मेनली दो सोर्स हैं, चाहे सरफेस, एक सरफेस water है और एक अंडरग्राउंड water है, ठीक है। तो सरफेस water में क्या हो गया, रिवर हुआ, लेक हुआ, पॉन्ड हुआ, बहुत सारे हैं। और उसके बाद सी water है और रेन water है। तो यहाँ पर हम सॉल्टी और फ्रेश water नहीं देख रहे हैं, खाली हम देख रहे हैं कि सोर्सेस ऑफ water कौन कितने हैं, ठीक है। तो दो टाइप में इसको डिस्ट्रीब्यूट किए हम लोग, सरफेस water में नहीं और एक किए अंडरग्राउंड water में। और सरफेस water को हम लोग क्या किए, तीन भागों में डिवाइड किए, रिवर, लेक water में, दूसरा हुआ सी, सी water और तीसरा हुआ रेन water में। इसको हम लोग वन बाय वन स्टडी करते हैं। चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं सरफेस water को, ठीक है। तो the water present on the surface of the earth is called the surface water. हम लोग पृथ्वी के ऊपर में जो पानी देखते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, सरफेस water कहते हैं। तो टाइप ऑफ सरफेस water, ठीक है, कितने प्रकार के सरफेस water हैं उसको हम लोग देख लेते हैं। इसको हम लोग मुख्य रूप से तीन भागों में डिवाइड किए हैं। पहला है आपका रिवर एंड लेक water. तो the water in rivers and lakes come from rain and melting of snow. तो water जो है वो चाहे रिवर में आए चाहे लेक में आए, ये सब पानी कहाँ से पहुंचता है? या तो वो वर्षा का पानी है या फिर बर्फ के पिघलने से जो पानी बना है वो पानी है। It contains clay, sand, soluble salt and other impurities. इसमें बहुत सारे इंप्योरिटीज भी होते हैं। और दूसरा प्रकार का जो water है वो आपका है सी water. तो water from rivers, lakes and streams flow into the sea. चाहे जो भी water देखते हैं हम लोग, चाहे रिवर में है चाहे स्ट्रीम्स में है, वो फ्लो करके अंत में समुद्र में ही जाके पहुंचता है, सी में पहुंचता है। और sea water contains various soluble salt and other impurities as it is very salty. तो हम लोग देखते हैं कि समुद्र में पानी पहुंचते ही क्या होता है, उसमें बहुत सारे इंप्योरिटीज हैं और वहां पर सोल्यूबल सॉल्ट्स हैं, वो क्या करते हैं, water को सॉल्टी बना देता है। और तीसरा है आपका rain water. Rain water is the purest form of natural water. ये सबसे प्योरेस्ट फॉर्म है नेचुरल water का। The first shower contains dust and other impurities. तो फर्स्ट शॉवर जो होता है, पहला वर्षा जो होता है, उसमें देखते हैं हम लोग डस्ट और कुछ अदर इंप्योरिटीज रहते हैं, लेकिन उसके बाद जब और वर्षा होती है तो उसके बाद वो water जो होता है एकदम प्योरेस्ट water होता है।
अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं अंडरग्राउंड water. तो a part of the rain water percolates into the soil and gets collected below the surface of earth. तो हम लोग देखते हैं कि रेन water जो है वो बहती बहता है और फिर सॉइल द्वारा एब्जॉर्ब करके फिर वो नीचे में जाके कलेक्ट हो जाता है। नहीं, is called the underground water. वो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, अंडरग्राउंड water कहते हैं। It is derived from tube wells, hand pump और वेल। इसको हम लोग ट्यूबवेल या हैंड पंप्स या फिर वेल के माध्यम से फिर उसको हम लोग क्या करते हैं, बाहर निकालते हैं। तो the water that is collected above the rocks, वह पानी जो कि रॉक्स के ऊपर में कलेक्ट होता है, नहीं, exert pressure and come out from opening in the earth is called the spring water. तो स्प्रिंग water क्या हुआ, तो water that is collected above the rock, जो पानी की रॉक के ऊपर में कलेक्ट है और एक्सर्ट प्रेशर, उस पर प्रेशर पड़ता है और वही प्रेशर के माध्यम से फिर वो पृथ्वी के ऊपर में बाहर निकलता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, स्प्रिंग water कहते हैं। ठीक है, इसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है आपका इन्फिल्ट्रेशन। तो बोलता है the process of seeping water into the ground is called infiltration. तो कहता है कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पानी क्या करता है, ग्राउंड जो करता है वो एब्जॉर्ब करता है, सीपिंग करता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, इन्फिल्ट्रेशन कहते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं कंपोजिशन ऑफ water. Water में का कंपोजिशन क्या है। Water is a compound, यह एक कंपाउंड है और it is made up of two elements, यह दो एलिमेंट्स का बना हुआ है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। नहीं, एक है हाइड्रोजन, दूसरा है आपका ऑक्सीजन। और इसका रेशियो जो है वो टू इज टू वन है बाय वॉल्यूम। वॉल्यूम के आधार पर इसका रेशियो क्या है, टू इज टू वन है, और वन इज टू एट है बाय मास। और by the process of electrolysis we can separate the elements of water. तो water के जो दो एलिमेंट हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इस दोनों को अगर हम अलग करेंगे तो वो इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस से होता है। ठीक है, देखिए अब हम लोग देखते हैं स्टेट्स ऑफ water. Water को हम लोग कितने स्टेट्स में देखते हैं, तो हम लोग जानते हैं कि water जो है वो थ्री स्टेट में पाया जाता है, नहीं, सॉलिड में, लिक्विड में और गैसियस में। अगर सॉलिड में हम लोग देखें तो स्नो हुआ, आइस हुआ, नहीं, ग्लेशियर हुआ, ये सब क्या हुआ, सॉलिड फॉर्म हुआ। लिक्विड जो हम लोग पानी देखते हैं ये लिक्विड फॉर्म में हुआ। और गैसियस क्या हुआ, water वेपर जो है, और एयर में जो water वेपर होता है, नहीं, उसमें भी क्या है, जल की मात्रा है, तो वो गैसियस फॉर्म हुआ। सबसे पहला हम लोग देखते हैं स्टेट फॉर सॉलिड स्टेट। ठीक है, तो बोलता है at zero degree C liquid water change to ice. हम लोग जानते हैं कि जीरो डिग्री सी पर क्या होता है, लिक्विड water जो होता है वो आइस में बदल जाता है। While most substances contact on cooling Water expand at its freezing temperature. तो हम लोग जानते हैं कि अधिकतर सब्सटेंस जो होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, सिकुड़ते हैं ठंडा होने पर, लेकिन water क्या होता है, एक्सपेंड होता है, वो फैलता है नहीं, इसलिए वो देखते हैं हम लोग क्या होता है कि पानी के सतह पर इजीली वो फ्लोट कर सकता है। Ice is less denser than water, hence ice float on water. हम लोग जानते हैं कि वो आइस जो होता है वो लेस डेंसर होता है, ऐसा घनत्व जो होता है वो कम होता है बनस्पत पानी के, इसलिए वो क्या करता है, water पर फ्लोट करता है। और this property of water is extremely useful for aquatic plants and animals. और ये प्रॉपर्टी जो है वो एक्वेटिक प्लांट के लिए और एनिमल्स के लिए बहुत ही उपयोगी है। क्यों उपयोगी है, देखिए आगे देखिए दिया हुआ है, it is so because it prevent freezing of a large part of the earth water that has millions of creature. इसका कहने का मतलब ये हुआ कि वो जो पानी जो है वो ऊपर लेयर को जो है फ्रीज तो कर गया, लेकिन अंदर जो पानी है वो जो है वो फ्रीज नहीं होता है, वो जमता नहीं है, समझे कि नहीं, जिसके कारण क्या होता है कि मिलियंस ऑफ क्रीचर जो हैं वो सेफ रहते हैं। और ये solid layer formed on the surface, और सिर्फ एक सॉलिड लेयर जो है वो water के सरफेस पर फॉर्म्ड होता है, नहीं, act as a protective coat, लगता है कि वो एक प्रोटेक्टिव कोट का निर्माण कर देता है, keeping the water below is warm, लेकिन अंदर का पानी जो है वो वार्म ही रहता है। Thus the aquatic life can easily survive underneath, तो इसीलिए उसके नीचे जो है, पानी के नीचे जो है वो क्या है, वो बहुत ही आसानी से सर्वाइव कर जाता है एक्वेटिक लाइफ। अब देखिए ये है सॉलिड फॉर्म है, नहीं इसको आप लोग और पहले भी जूनियर क्लास में ही पढ़ चुके होंगे, ये सॉलिड फॉर्म है। और ये अब हम लोग देखते हैं लिक्विड स्टेट। सॉलिड फॉर्म में क्या था आप ध्यान दीजिए, इसमें इसके मॉलिक्यूल क्या है, बहुत ही कॉम्पैक्ट अरेंज्ड हैं, और इसको अगर प्रेस कीजिएगा तो ये प्रेस नहीं होगा। जिस प्रकार की आप कोई भी वुड को, लकड़ी को अगर प्रेस कीजिएगा तो नहीं प्रेस कर पाइएगा क्योंकि वो सॉलिड है, नहीं। वैसे ही लिक्विड का भी हम लोग देखेंगे आगे। तो लिक्विड स्टेट क्या हुआ, water remains in the liquid form between zero degree C and hundred degree C. तो कहता है कि water जो है वो लिक्विड फॉर्म में है कम में, हंड्रेड से जीरो से हंड्रेड तक में। This is very important factor which enables substance of life on the earth. और water जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्सटेंस है जो जिसके कारण क्या है पृथ्वी पर ये लाइफ मौजूद है। This is also a unique property of water as most of the other substance do not occur in their form at ordinary temperature. तो कहता है क्या कि water जो है वो क्या है, इसका एक यूनिक प्रॉपर्टी भी ये है, समझे कि नहीं। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, ये है आपका water. Water का मॉलिक्यूल देख रहे हैं ना हम लोग, थोड़ा लूजली अरेंज्ड है, इसीलिए इसको हम लोग जिस कंटेनर में रखते हैं उसका साइज भी वैसा ही हो जाता है।
देखिए अब हम लोग गैसियस स्टेज देखते हैं। Whenever water is expose to heat, जब क्या होता है कि water को एक्सपोज किया जाता है हीट के पास, the surface layer of water evaporates, तो water का सरफेस लेयर जो है वो इवोपरेट कर जाता है टू फॉर्म water वेपर, और वो क्या बनता है, water वेपर बनता है। Water evaporates faster at high temperature, और जितना अधिक टेम्परेचर बढ़ेगा इवोपरेशन उतना ही फास्ट होगा। और the formation of water vapour is responsible to cause rain, और यही फॉर्मेशन ऑफ water इवोपरेशन जो है यही काउज है रेन का। When the liquid water change into ice और cooling it is called freezing. और जब लिक्विड water जो है चेंज करता है किसमें, आइस में, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, फ्रीजिंग कहते हैं। और बाय एब्जॉर्बिंग हीट, और वही फ्रीजिंग और वही ठंडा जो बर्फ है, बाय एब्जॉर्बिंग हीट, हीट को एब्जॉर्ब करने के बाद solid from form of water that is ice change into liquid, और वही जो सॉलिड आइस है जैसे ही वो एब्जॉर्ब करेगा हीट को, वो लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। This process is called melting. इसी प्रोसेस को क्या कहते हैं हम लोग, मिल्टिंग कहते हैं। ऑन हीटिंग water 200 डिग्री सी, और जैसे ही water को हम लोग 100 डिग्री सी पर गर्म करते हैं, इस चेंज टू वेपर, और वो वेपर में चेंज कर जाता है। इट इज गैसियस फॉर्म, और वही क्या है, गैसियस फॉर्म है। This process is called vaporisation, और इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, वाष्पोत्सर्जन कहते हैं, वेपोराइजेशन कहते हैं। ये देखिए, देख रहे हैं ना, इसका मॉलिक्यूल जो है वो बहुत ही लूजली अरेंज होता है, इसीलिए इसको कोई नहीं कर सकता है कि इसका आकार कैसा होता है। अब हम लोग देखते हैं interchangeability of state of water. तो the state of water can be changed from one state to other by changing the temperature. तो water जो है उसका स्टेट जो है, सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैस हो, ये सब डिपेंड करता है टेम्परेचर पर। Liquid water change to ice on cooling, liquid water को चेंज होता है किसमें, आइस में, जब उसको हम लोग ठंडा करते हैं। ऑन इंक्रीजिंग टेम्परेचर, और गर्मी अगर बढ़ाने के बाद आइस चेंज टू water, वो water में बदल जाता है। Similarly liquid water can be converted into vapour on further heating, और लिक्विड water को हम लोग फिर अगर गर्म करते हैं तो वो वेपर में चेंज हो जाता है। तो water vapour convert into liquid on cooling, और जब water वेपर को हम लोग ठंडा करते हैं तो वो water में चेंज होता है। मतलब ये टोटली जो है वो रिवर्सिबल रिएक्शन है, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में बदल जाता है इजी वे में। इस फिगर में देखिए, यहाँ आइस क्यूब हम सॉलिड दिए हुए हैं, ये आइस क्यूब है, इसको ये मिल्ट अगर हीट करेंगे तो वो मिल्ट करेगा और लिक्विड में चेंज हो जाएगा, और इस लिक्विड को अगर हम फ्रिज करेंगे, ठंडा करेंगे तो फिर ये आइस बन जाएगा। और आगे देखिए, अगर इस लिक्विड को हम लोग क्या किए और गर्म कर दिए तो वेपर बन गया, लेकिन ये वेपर जो है इसको अगर हम कंडेंस कर दिए तो ये water में चेंज हो गया। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं वाटर साइकिल। नहीं, a cycle is something that occurs over and over again. एक साइकिल क्या होता है? वह चीज़ है जो कि बार बार दोहराता है, उसी को हम लोग साइकिल कहते हैं। तो पानी बनने की, वाटर बनने का जो प्रक्रिया जो बार बार दोहराता है उसको हम लोग वाटर साइकिल कहते हैं। तो water constantly moves from the earth to the air and back again. तो वाटर जो है वो कॉन्स्टेंटली मूव करता है कहां से? अर्थ से टू द एयर, अर्थ से एयर में, और फिर वो पृथ्वी पर वो एज ए रेन के रूप में आ जाता है। तो the constant circulation of water is known as the water cycle. इस कांस्टेंट सर्कुलेशन को ही हम लोग क्या कहते हैं? वाटर साइकिल कहते हैं। The water in the sea, river, lakes, pond और any other sources evaporates because of the heat of the sun. नहीं, सूर्य के गर्मी से क्या होता है, जहां का भी वाटर हो, चाहे वो सी का हो, रिवर का हो, लेक, पॉन्ड या कोई और दूसरे का हो, वो इवोपरेट करता है और ऊपर की ओर चले जाता है। Plant also gives out large amount of water from their leaves. तो प्लांट भी क्या करता है, काफी मात्रा में जो है इवोपरेट करता है वाटर को अपने लीव्स से। The water vapour rises up, और वो वाटर वेपर क्या होता है, ऊपर जाता है। The air higher up in the atmosphere is cool, और ज्यों ज्यों वो ऊपर जाता है और जाते जाते वो धीरे धीरे क्या होता है, वो कूल, ठंडा हो जाता, होता जाता है। और this cool the water vapour and is condenses, वो जो जो ठंडा होता है वो कंडेंस हो जाता है to form tiny drops of water, और छोटे छोटे वाटर ड्रॉप्स में वो चेंज कर जाता है। These drops of water together form clouds, और वही ड्रॉप्स जो है वो आपस में मिलकर क्लाउड बनाते हैं। As the cloud get cold further, और वो क्लाउड और अधिक अगर ठंडा हो जाता है, the water drops become bigger, और वो धीरे धीरे वाटर ड्रॉप क्या होता है और बड़ा हो जाता है। When they become too heavy, और वही ड्रॉप जो है काफी हैवी हो जाता है, they fall on the earth as rain, और वही पानी, पानी जो है वो नीचे की ओर गिर जाता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, रेन कहते हैं। यहाँ देखिए, इस फिगर को ध्यान से देखिए, इसमें सब क्लियर दिया हुआ है। देख रहे हैं हम लोग कि इवोपरेशन हो रहा है यहाँ पर, नहीं ये इवोपरेशन कर रहा है, कहाँ से, ओशियन से आ रहा है, लेक से आ रहा है और स्ट्रीम से आ रहा है। फिर प्लांट भी इवोपरेट कर रहा है, नहीं, और ये सब इवोपरेशन के बाद क्या होता है, ये कंडेंसेशन हो गया, क्लाउड का फॉर्मेशन हो गया, और ये क्लाउड और थोड़ा ऊपर गया, यहाँ पर वाटर जो वाटर ड्रॉपलेट जो था वो हेवियर हो गया। हेवी होने के बाद वो क्या हुआ, धीरे धीरे वर्षा के रूप में गिर गया, और फिर वो देखिए जहां पे गिरा अंत में वो सरफेस रन ऑफ होता है, सरफेस पे पहुंचता है, और फिर वहां से वो ग्राउंड वाटर के रूप में नीचे चले जाता है। तो फिर हम लोग देखते हैं उस पानी का यूज करते हैं, फिर वो पानी समुद्र में पहुंचता है, नदी में पहुंचता है, जहां भी पहुंचे वहां से इवोपरेट करके फिर वो कंडेंस होकर क्लाउड बनाता है। तो इस प्रकार का ये साइकिल चलते रहता है, इसी को हम लोग कहते हैं वाटर साइकिल।
अब आता है दूसरा water टेबल। बोलता है the upper level of water underground the under the ground which occupies all the spaces in the soil and rocks is called the water table. हम लोग जानते हैं कि नीचे क्या है, रॉक्स है और सॉइल है। तो रॉक्स और सॉइल के बीच में भी कुछ गैपिंग है, लेकिन उस गैपिंग में कहता है कि जब पानी पहुँच जाता है और जिस लेयर पर वो पा-, पाया जाता है, वो तो जिस लेयर से वो पाना शुरू हुआ, टॉप लेयर, ठीक है, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, water टेबल कहते हैं। तो the upper level of ground water below the surface of earth is called water table. तो सबसे अपर लेवल, ठीक है, चाहे उसके साथ में सॉइल भी हो चाहे रॉक भी हो, लेकिन वो जो लेयर हुआ, फर्स्ट लेयर हुआ, उसी को हम लोग water लेयर कहें, water टेबल कहें। और the water table varies from place to place, और इस यह जो है एक जैसा नहीं होता है हर जगह, स्थान स्थान पर, प्लेस टू प्लेस ये वेरीज करते रहता है। And in may even change at a given place, और यहाँ तक कि वो एक ही स्थान पर कई तरह का हो सकता है। The, the water table rises and falls depending upon the amount of rain water. तो water टेबल जो है वो क्या होता है, पानी का लेयर जो है वो घटता और बढ़ता है अंदर में कब, तो वो डिपेंड करता है किस पर, रेन पर, वर्षा पर वो डिपेंड करता है, नहीं। तो water table rises and fall depend upon the amount of rain water which seeps into the ground. क्योंकि तो रेन water मान लिया जाए कि काफी अधिक वर्षा होगी तो काफी अधिक पानी सीप्स होगा नीचे ग्राउंड में, तो क्या होगा, water टेबल ऊपर आ जाएगा। लेकिन अगर मान लिया जाए कि वर्षा हो ही नहीं, कम वर्षा हो या इरिगेशन अधिक हो जाए, इंडस्ट्रीज में अधिक यूज हो जाए पानी का, तो क्या होता है कि हम लोग काफी पानी ग्राउंड से निकाल लेते हैं बाहर, इससे क्या होता है, उसका लेयर डाउन हो जाता है। If there is most rainfall and more rain water seeps into ground, तो अधिक पानी अगर पड़ता है और अधिक रेन water होता है तो वो क्या होता है, ग्राउंड में चली जाता है। The water table rises, उस परिस्थिति में water टेबल राइज कर जाता है। And if excessive amount of ground water is withdraw, अधिक मात्रा में अगर ग्राउंड water को निकाल लिया जाए, चाहे इरिगेशन पर्पज से हो चाहे इंडस्ट्रियल पर्पज से हो, then the water level falls, उस परिस्थिति में water टेबल क्या होता है, डाउन फॉल्स, नीचे पहुँच जाता है। देखिए फिगर को देखिए इसका, आप यहाँ देख रहे हैं हम लोग, तो ये क्या है कि इसमें हम देखे हैं ये जो सरफेस है ये अनइवन सरफेस है, ऊपर वाला है, इसमें क्या है आपका देखिए मिट्टी भी है, यहाँ तक भी स्टोन भी है, सब कुछ है, और इसी में water लेवल भी है, ठीक है। तो ये जो हम लोग देख रहे हैं water लेवल जो है नीचे की ओर जा रहा है, जमीन की ओर नहीं, और ये हुआ आपका ग्राउंड water, ये हुआ, और इसी को हम लोग कहें water टेबल कहें, ठीक है। अब है आपका डिप्लेशन ऑफ water टेबल।
तो depletion of water table may cause for the following reason. क्यों डिप्लेशन होता है water टेबल का, क्यों डिप्लेशन होता है, इसका क्या कारण है? तो सबसे पहला कारण है इंक्रीजिंग पॉपुलेशन। अधिक पॉपुलेशन बढ़ रहा है, पानी कंज्यूम अधिक हो रहा है, तो ऑटोमेटिक है कि water लेवल डाउन जाएगा ही। नहीं, स्केंटी रेनफॉल, कम वर्षा होना, कम वर्षा होना भी क्या है, अधिक वर्षा होगा तो अधिक पानी एब्जॉर्ब करेगा सॉइल और नीचे का लेयर क्या होगा, ऊपर आएगा। लेकिन जब पानी रेनफॉल ही कम होगा तो पानी नीचे जाएगा कहाँ से, ऑटोमेटिक है कि वो क्या होगा, उसका लेयर नीचे जाएगा। डिफॉरेस्टेशन, हम लोग जानते हैं कि फॉरेस्ट जो है वो water जो है उसके कारण वर्षा होती है, नहीं, क्योंकि तो अधिक पानी इवोपरेट करता है और वर्षा होती है। लेकिन डिफॉरेस्टेशन, अगर हम जंगल को काट दें, डिफॉरेस्ट कर दें जंगल को, तो उस परिस्थिति में वर्षा कम होगी, जिसके कारण क्या होगा, डिप्लेशन ऑफ water होगा। इंक्रीजिंग इंडस्ट्रियल एक्टिविटी, और जो जो हम लोग देखते हैं पॉपुलेशन बढ़ रहा है तो रिक्वायरमेंट भी बढ़ रहा है, रिक्वायरमेंट बढ़ रहा है तो इंडस्ट्री, इंडस्ट्रीज इंक्रीज कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं, नहीं, और उसके कारण क्या होता है, अधिक कंज्यूम हो रहा है, और कंज्यूमर अगर डिमांड कर रहा है तो इंडस्ट्रीज और अधिक प्रोडक्शन कर रहा है, उस परिस्थिति में अधिक water खर्च होता है, जिसके कारण पानी क्या होता है, अंडरग्राउंड water से भी पानी यूज किया जाता है, जिसके कारण उसका लेवल डिक्रीज हो रहा है। इंक्रीज्ड एग्रीकल्चर एक्टिविटीज, और एग्रीकल्चर एक्टिविटीज अधिक बढ़ने के कारण क्या होता है, more people, more is the food requirement, hence more borewell. कहने का मतलब है क्या कि अधिक पीपुल होगा तो अधिक फूड रिक्वायरमेंट बढ़ेगा, और अधिक फूड रिक्वायरमेंट बढ़ेगा तो अधिक खेती करना होगा, अधिक खेती के लिए अधिक ट्यूबवेल बन-, ट्यूबवेल बनेगा, उस परिस्थिति में क्या होगा, अधिक पानी खपत होगा, तो ऑटोमेटिक है कि water टेबल डाउन जाएगा। Due to increasing urbanisation and industrialisation, तो अर्बनाइजेशन हो रहा है, जंगल को काटे जा रहा है, शहर बसते जा रहा है, इस परिस्थिति में पानी का जो है वो डिक्रीज हो रहा है। और इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, जिसके कारण क्या हो रहा है कि पानी का टेबल जो है वो डाउन जा रहा है। चलिए अब हम लोग देखते हैं आप लोग distribution of water. The distribution of water over the earth is quite uneven, नहीं क्या है, अनइक्वल है। तो water का जो डिस्ट्रीब्यूशन है कहां पर, पृथ्वी पर, वो क्या है, अनइवन है, सब जगह एक सा नहीं है। Due to a number of factor, इसके बहुत सारे फैक्टर हैं। The most important factor responsible for the uneven distribution of water is various part of the earth is the rain. तो कहता है कि ये जो हम लोग देखते हैं water का जो डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो अनइवन है, नहीं क्यों है, इसीलिए कि सब जगह जो है वर्षा एक जगह एक जैसा नहीं होती है, जिसके कारण क्या होता है कि पानी का लेयर जो है वो सब जगह अलग अलग है। Some places on the earth have good amount of rain, कहीं कहीं क्या होता है, काफ़ी अच्छी वर्षा होती है, एंड are water rich, इसलिए वो क्या है, वहाँ पे अधिक पानी है। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ हम लोग देखें, there are some places on earth such as desert which have little rainfall and face water scarcity. और कहीं कहीं पानी बहुत कम वर्षा होती है, जहाँ क्या होता है, पानी के अभाव से वहाँ के व्यक्तियों को गुजरना पड़ता है। आगे देखिए डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ water में कि India is a very vast country and the rainfall is not the same everywhere. नहीं तो हर जगह क्या है, पानी जो है वो एक जैसा नहीं है। Some region of India has excessive rainfall, और भारत में ही देखते हैं कहीं क्या होता है, काफी वर्षा होती है। Whereas some other region of India have little rainfall, और कुछ भारत के भागों में कम वर्षा होती है। एक्सेसिव रेनफॉल काउज फ्लड्स, और जहां एक्सेस वर्षा होता है वहां देखते हैं बाढ़ आ जाता है। Whereas very little rainfall और absence of rainfall cause drought, और कहीं क्या होता है, बहुत कम वर्षा होती है और यहाँ तक कि वर्षा होती ही नहीं है, वहां सूखा पड़ जाता है। ड्यू टू दिस, इसी के कारण आसाम गेट्स फ्लड, आसाम में अधिक वर्षा होने के कारण वहां बाढ़ आ जाता है एवरी ईयर, प्रत्येक वर्ष। और वहीं पर देखिए Rajasthan has a face water shortage, Rajasthan को पानी के अभाव से गुजरना पड़ता है। आगे हम लोग देखते हैं मिसमैनेजमेंट ऑफ water. सबसे बड़ा कारण जो है water स्कार्सिटी का वो क्या है, mismanagement. It may be possible that we are living in an area where there is sufficient rainfall. ठीक है, ये संभव है कि हम जिस एरिया में रहते हैं वहाँ काफ़ी वर्षा होती है, and yet there is shortage of water, अब फिर भी वहाँ पानी का अभाव रहता है। ऐसा क्यों होता है? This can be happen if there is mismanagement of water resources leading to the wastage of water. वहाँ का मेन कारण क्या है, वहाँ का मिसमैनेजमेंट है, जो क्या करता है, water पानी को बहुत ही बर्बाद कर दिया जाता है, जिसके कारण वहाँ के पानी का अभाव, पर्याप्त पानी होने के बावजूद वहाँ क्या होता है, water का स्टोरेज शॉर्टेज हो जाता है। देखिए आगे, सबसे पहला है mismanagement of water by water supply department. Water supply department के कारण भी क्या होता है, बहुत बड़ा मिसमैनेजमेंट हो जाता है। At many places water is supplied through a well planned network of big and small pipes. कहता है कि water का जो सप्लाई होता है वो बहुत ही वेल प्लान्ड से होता है, तो बड़े बड़े पाइप से भी होते हैं और छोटे पाइप से भी होते हैं। Many times we have seen the big water supply pipes leaking and a lot of water gushing out of this pipe. तो बहुत सारा पानी, अब मान लिया जाए कि पाइप से डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, लेकिन उस पाइप में क्या हुआ, लीकेज हो गया, तो उससे क्या होता है, पानी, बहुत सारा पानी जो है वो लीक से बाहर निकल जाता है। The leaking, leaking pipes leads to the wastage of precious water. और यही पानी क्या करता है, यही क्या, यही जो आपका लीकिंग पाइप है वही क्या करता है, ये प्रीशियस water जो है, ये बहुमूल्य पानी जो है, इसको बर्बाद कर देता है। It is the responsibility of the water supply department. और ये क्या है, आपका water सप्लाई डिपार्टमेंट का ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और वही रिस्पॉन्सिबिलिटी भी जब वो खरे नहीं उतरते हैं तो वो मिसमैनेजमेंट कहलाता है। नहीं, डिपार्टमेंट ऑफ टाउन और cities to stop this mismanagement, चाहे टाउन हो चाहे सिटी हो, वहाँ ये मिसमैनेजमेंट को देखना चाहिए और उस लीकेज को ठीक करके पाइप को तुरंत ठीक कर देना चाहिए। नेक्स्ट है आपका देखिए mismanagement of water at the individual level. नहीं तो ये तो डिपार्टमेंट से था, लेकिन इंडिविजुअल लेवल पर भी हम लोग क्या करते हैं, पानी का बहुत ही दुरुपयोग करते हैं। ऑल ऑफ अस नोइंगली और unknowingly waste a lot of water while brushing teeth. जाने अनजाने में भी हम लोग क्या करते हैं, पानी का बहुत अधिक बर्बाद करते हैं। जब हम लोग ब्रश करते हैं तो टैप को खुला छोड़ देते हैं, नहीं सेविंग करते हैं टैप को खुला छोड़ देते हैं, बाथिंग, वॉशिंग क्लॉथ, नहीं वॉशिंग यूटेंसिल्स, चाहे हम लोग कपड़े साफ करते हैं, स्नान करते हैं, मुंह धोते हैं, चाहे कुछ बर्तन साफ करते हैं, नहीं तो या फिर पानी को इरिगेट करते हैं हम लोग प्लांट में देते हैं, तो इस दौरान भी क्या करते हैं हम लोग बहुत सारे पानी को बर्बाद कर देते हैं और बहुत सारी एक्टिविटीज़ से हम लोग पानी बर्बाद करते हैं। तो इन सबों पर हमें ध्यान देना चाहिए। नहीं, leaking tap is our house is another source of huge water waste. बहुत जगह ऐसे हम लोग घर में क्या होता है, कहीं पे water में लीकेज है उसको हम लोग रिपेयर नहीं करते हैं और वहीं से काफ़ी मात्रा में पानी वेस्ट हो जाता है। तो इन सबों को देखना चाहिए और इस सबों पर हमें ध्यान देना चाहिए और इसे रोकना चाहिए। Mismanagement of rain water. Most of the rain water which fall around us during rainy season just flow away into dirty water drain and becomes useless. हम लोग देखते हैं कि जब वर्षा होता है तो वर्षा के दौरान हम लोग के घर के में ही पानी आता है, तो उस पानी को हम लोग नहीं रोक पाते हैं और वो डर्टी ड्रेन में पहुंच जाता है जो कि पूरा यूजलेस हो जाता है। This is a wastage of precious natural resources of water. ये जो है हमारा जो ये बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन है, इसका सबसे अधिक वेस्टेज है, नुकसान है। The concerned government department as well as the public are responsible for the mismanagement and wastage of this rainwater. तो कहता है क्या कि ये जो है, जो भी गवर्नमेंट है या इसके डिपार्टमेंट से जो जुड़े हुए व्यक्ति हैं, या फिर हम लोग जो अपने समझ लीजिए कि जो हम लोग विलेजर्स हैं या टाउन, टाउन में रहने वाले हैं, हम लोगों का भी ये मिसमैनेजमेंट है। This is because rain water can be use to recharge ground water for further use. तो क्या, क्योंकि तो रेन water को जो है तो हम लोग स्टोर कर सकते हैं और ग्राउंड water को रिचार्ज कर सकते हैं, इसका हम लोग बाद में फिर से यूज कर सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं प्रॉपर मैनेजमेंट ऑफ water. ये तो था मिसमैनेजमेंट, लेकिन प्रॉपर मैनेजमेंट क्या होता है? तो the scarcity of water can be overcome by the proper management of available water which help in the conservation of water and minimizes its wastage. तो कहता है क्या कि the scarcity of water can be overcome by the proper management. तो पानी का जो शॉर्टेज है उसकी कमी को हम पूरा कर सकते हैं प्रॉपर मैनेजमेंट के द्वारा, नहीं, और उससे क्या होता है कि water कंजर्वेशन भी हो सकता है और पानी की वेस्टेज को भी हम रोक सकते हैं। Some of the steps which can be taken for the proper management of water are given below. यहाँ देखिए नीचे में कुछ प्रॉपर मैनेजमेंट दिया हुआ है, इसको अगर फॉलो कीजिएगा तो हम पानी के शॉर्टेज को कुछ हद तक रोक सकते हैं। नहीं, देखिए पहला है rainwater harvesting. तो one way of increasing the availability of water to overcome its shortage is rain water harvesting. कहता है कि अगर हमें पानी के बर्बाद को रोकना है तो हमें rainwater harvesting करना होगा। The most important technology of rain water harvesting is to make rain water seep into the ground more efficiently by constructing percolation pits and recharge well so as to recharge ground water. तो कहता है क्या कि हमें सबसे पहले कि रेन water जो वेस्ट हो रहा है उस रेन water को रोकना होगा। पिट्स गड्ढा बनाकर रेन water को क्या करना होगा, underground water को रिचार्ज करना होगा। और this water can be pumped out at the time of water shortage. और जब water शॉर्टेज हो तो उस समय इस water को पंप आउट करके उसका उपयोग हम कर सकते हैं। सेकेंड पॉइंट बोलता है ड्रिप इरिगेशन। तो कहता है the people management of water in agriculture can be done by using the drip irrigation technology. तो ड्रिप इरिगेशन टेक्निक के माध्यम से भी हम पानी के बर्बाद को रोक सकते हैं। Drip irrigation is a technique of watering plant by making use of a system of narrow pipe of tube with small holes which delivers water directly at the base of the plant. तो ड्रिप water क्या होता है? तो क्या होता है कि उसमें हम लोग पाइप सिस्टम बनाते हैं, नहीं, और पाइप सिस्टम नेरो पाइप लेते हैं और उस नेरो पाइप को हम लोग प्रत्येक प्लांट के पास क्या करते हैं कि एकदम डायरेक्टली रूट के पास ही पानी हम लोग ड्रिप करते हैं। उससे क्या होता है कि पानी यहाँ वहाँ बर्बाद नहीं होता है। Drip irrigation give water directly to the root. और ड्रिप इरिगेशन से क्या होता है, पानी डायरेक्ट जड़ की में ही पहुंचता है, नहीं, और at a slow rate so that is can be absorb by the soil without any run off. तो वहाँ पानी जो है बह के बर्बाद नहीं होता है, उसको हम लोग धीरे धीरे छोड़ते हैं। उससे क्या करता है कि जड़ के पास जो है वो ही सिर्फ एब्जॉर्ब कर सकता है उसको। Thus drip irrigation minimize the use of water in irrigation. तो इरिगेशन में क्या करते हैं, पानी को हम लोग कम पानी में अधिक इरिगेशन हम लोग कर सकते हैं इस माध्यम से। देखिए इसके माध्यम से फिर अगला क्या बोल रहा है कि the wastage of water during the supply of water through pipe and by the leaking tap in house and other building should be prevented. तो कहता है कि वेस्टेज ऑफ water क्या हुआ, तो हम लोग जब सप्लाई water पानी है, ये पाइप जो है उसमें अगर लीकेज है तो उस लीकेज को, चाहे किसी बिल्डिंग में लीकेज जा रहा है तो उसको हम लोगों को प्रिवेंट करना चाहिए, उसे रोकना चाहिए। और unnecessary use of water, water का अननेसेसरी यूज नहीं करना चाहिए। Overdraw of ground water through tubewell etcetera should be avoid. तो कहता है कि अननेसेसरी water जो है जो हम लोग को बर्बाद नहीं करना चाहिए और हमको ट्यूबवेल वगैरह से पानी को निकाल कर उसका यूज़ करना चाहिए। उससे क्या होता है कि पानी का बर्बादी कमी होती है, नहीं। और इस प्रकार हम लोग देखते हैं कि हम लोग का ये लेसन यहीं पर समाप्त होता है। इसको आप लोग वन बाय वन स्टडी कीजिए और स्टेप बाय स्टेप इसको हम लोग दिए हुए हैं, ठीक है। और इस, जितना भी आपके लेसन में चाहिए आपको दिया गया है। Okay, thank you.